हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel maths masti पर। दोस्तों मैं हूं विपिन यादव और आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं मिसलेनियस क्वेश्चन जो rrb ntpc 2018 के एग्जाम में पूछे गए थे। क्वेश्चन थोड़ा सा हाई लेवल का आज होगा। ये मैंने ऐसा वीडियो इसलिए बनाया है कि पीछे आपने बहुत सारे वीडियो में जितने भी इजी क्वेश्चन थे वो सारे मैंने आपको कराए थे। अब आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं थोड़ा हाई लेवल के क्वेश्चन। अच्छा एक बात और, सारे वीडियो आपको इससे पहले के 34 वीडियो कहाँ मिलेगा तो प्लेलिस्ट में मिल जाएगा और उस प्लेलिस्ट का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो वहां से भी जाकर देख लीजिएगा। ठीक है, आइए सबसे पहला सवाल आज का। यह सवाल कहता है कि एक फर्नीचर की दुकान में अंतिम सात कार्य दिवस में से छह दिन क्रमशः 18, 9, 24, 6, 21 एवं 12 सोफे बेचे गए थे। नीचे दिए गए विकल्प में सातवें कार्य दिवस में बेचे गए सोफों की संख्या होगी। मतलब ये जो चार गो ऑप्शन दिया हुआ है ना, इसमें वो संख्या होगा जो सातवां दिन सोफा बे, बेचा गया होगा वो वाला संख्या होगा। यदि सातों कार्य दिवसों में प्रति दिवस बेचे गए सोफे का समानांतर माध्य यानी कि औसत सातों कार्य दिवसों में प्रति दिवस बेचे गए सोफों की माध्यिका के बराबर है, यानी ये औसत जो होगा ना माध्यिका के बराबर होगा। एक बात बताइए, पहले तो जो बेचा गया है वो अठारह नौ, अठारह नौ चौबीस छः, उसके बाद है इक्कीस एवं बारह। ये कितने दिन का? एक दो तीन चार पाँच छह दिन का, छह दिन का है। कहता है कि छह दिन का इतना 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 सोफे बेचे गए थे। नीचे दिए गए विकल्प में सातवें कार्य दिवस में बेचे गए सोफों की संख्या क्या होगी? यदि सात सातों कार्य दिवस में प्रति दिवस बेचे गए सोफों की सोफों का समांतर माध्य सातों कार्य दिवस में प्राप्त दिवस में बेचे गए सोफों के माध्यिका के बराबर है। यानी सात दिन का जो समांतर माध्य होगा ना, उस सात दिन के माध्यिका के बराबर होगा। तो सतवां दिन क्या बिका था, सतवां दिन कितना बिका था? हालांकि यहां तो उत्तर दिख रहा है कि ऑप्शन सी। आपको एग्जाम में क्या करना था, ऑप्शन से चेक करना था। ऑप्शन से कोई भी एक, चूंकि सातवां दिन का पूछा है तो नीचे चार ऑप्शन है, उसमें सातवां दिन का ही होगा कोई ना कोई। तो हम यहां पर डायरेक्ट सी लेकर ही चलते हैं ताकि हमें पता भी है। तो मान लीजिए कि सातवां दिन पंद्रह गो सोफा बिका होगा, तो इन सब को जोड़ के और सात से भाग देते हैं तो औसत माध्य निकल जाएगा। औसत यानी कि माध्य निकल जाएगा, क्योंकि यहां कहा है कि माध्य यानी जो औसत है वो माध्यिका के बराबर। तो देखते हैं माध्य माध्यिका बराबर होता है कि नहीं। माध्य निकालने के लिए सबको जोड़ के सात दिन का है तो सात से भाग देना होगा।
इन सबको ऐड करिएगा ना, यानी कि आपको ऐड किसको करना है जानते हैं, आपको ऐड करना है 18 प्लस 9 प्लस 24 प्लस 6 प्लस 21 प्लस 12, और सतवा दिन वाला ही तो मान लिए हैं, ऑप्शन से लेके चेक कर रहे हैं, 7 से भाग दीजिए, सब जोड़ के होता है 105, इसको 7 से भाग दीजिए, 15 सत्ते 105, 15 आ गया माध्य। अब दोस्तों माध्यिका पता कर लीजिए, माध्यिका सुनिएगा, माध्यिका, तो माध्यिका कैसे पता होगा, तो माध्यिका का फार्मूला होता है भैया, माध्यिका का फार्मूला होता है N by two plus one. माध्यिका का फार्मूला होता है N plus one by two वा पद, ठीक है ना। तो अब देखो N plus one by two वा पद, ये टोटल कितना नंबर है वो एन हो जाएगा, ठीक ना। और इसको पहले आप क्या करो, आरोही क्रम में लिख लो, आरोही यानी बढ़ते क्रम में। तो सबसे पहले आपका आ जाएगा 6, आरोही क्रम में बैठाएंगे तो सबसे पहले 6 आ जाएगा, 6, उसके बाद कितना 9, 6 हो गया, 9 हो गया, उसके बाद आपका 12 आ जाएगा, तब 15 आ जाएगा, 12 15 हो गया, उसके बाद 18, 18 हो जाएगा, उसके बाद 21, 21 के बाद क्या होगा 24, 21 के बाद ये 24 हो जाएगा, ठीक। अब n plus one by two वा पद, तो 1 2 3 4 5 6 7, 7 पद है, तो 7 प्लस एक बट्टा दो यानी आठ बट्टा दो यानी चारवां, चारवां पद कौन है, चारवां पद, तो चारवां पद इसमें 1 2 3 4, ये 15 है, यानी इसकी माध्यिका भी 15 आ गया। तो हो गया हमारा आंसर सही है, क्योंकि इसका जो माध्य आया ना वो किसके बराबर आया, माध्यिका के बराबर आया, और माध्यिका कितना दिया हुआ है वो 15 आया है, है ना। तो माध्यिका और माध्य 15 हो गया है, किसको लेने से, ऑप्शन सी को लेने से, तो हमारा आंसर ऑप्शन सी हो गया। ये ऑप्शन से चेक करके आपको बनाना होता, मान लीजिए आपको नहीं पता ऑप्शन सी, तो इसको चेक करते, माध्य निकालते और उतना माध्यिका नहीं होता तो गलत, ऑप्शन बी चेक करते, ये ऐसे ही करते हम लोग। आइए कुछ सवाल एग्जाम में आपको ऐसा मिलेगा जिसे आपको छोड़ना ही ज्यादा बेहतर होगा, ताकि वो और सवाल का समय बर्बाद ना कर दे। देखिए क्या कहता है, एक थैले में नीली और लाल गेंद एक नियत अनुपात में है। जब इसमें 84 लाल गेंद थी तो नीली गेंद की संख्या 36 थी। यदि नीली गेंद की संख्या 54 है तो थैले में कितने लाल गेंद होनी चाहिए। ये तो बड़ा सिंपल है, देखिए ना, 84 लाल गेंद थी तब नीली 36 थी, यानी कि लाल, सुनिएगा, लाल 84 थी तो नीली कितनी थी जानते हैं, नीली की संख्या 36 थी, ये चौरासी थी तो ये छत्तीस थी, काट सकते हैं इसको, काट सकते हैं, बारह सत्ते चौरासी या बारह तिहाई छत्तीस के अनुपात में। अब सवाल कहता है, अगर कहता है कि यदि नीली गेंद की संख्या चौवन है तो थैले में कितनी लाल गेंद है, इस रेशियो में रहेगा तो नीली गेंद की संख्या चौवन, जबकि आप जान रहे हैं कि नीली गेंद की संख्या अनुपात में तीन और रियल में यहाँ चौवन कर दिया, अनुपात तीन का वैल्यू चौवन, एक का वैल्यू अट्ठारह, तो अट्ठारह सते लाल वाला निकालना है एक सौ छब्बीस, हमारा एक सौ छब्बीस हो जाएगा। आसानी से आपको पता चल गया एक सौ छब्बीस, ठीक है ना। चलिए अगला सवाल पर आ जाइए। सारे सवाल 2018 में ही पूछे गए थे। कहता है कि राजीव को सात सप्ताह के कार्य के लिए पांच सौ रुपये भुगतान एवं एक मुफ्त अवकाश मिलने वाला था। मुफ्त अवकाश यानी फ्री में छुट्टी मिलेगा, बिना काम किए हुए पैसा आपको मिलेगा, मुफ्त अवकाश का यही मतलब है। अब कहता है उसने केवल पांच सप्ताह काम किया और इसके लिए उसे पचास रुपये का भुगतान एवं एक मुफ्त अवकाश मिला। मतलब पांच सप्ताह के लिए काम किया फिर भी मुफ्त अवकाश मिल गया। अवकाश का मूल्य कितना था? अवकाश का मूल्य कितना था? एगो फ्री अवकाश था, उसका मूल्य पूछा है। एक बात बताओ, राजीव को सात सप्ताह के कार्य के लिए पांच सौ रुपये का भुगतान और एक मुफ्त अवकाश मिलना था, यानी कि पांच सौ रुपया मिलता सात दिन में और एगो मुफ्त अवकाश मिलता। मान लेते हैं कि मुफ्त अवकाश में उसको एक रुपया मिलने वाला था, तो सबको जोड़ देंगे तो इस सात दिन का कुल खर्चा हुआ। अगर सात से भाग दे देंगे तो एक दिन का खर्चा हुआ। अब उसको मिला है पांच सप्ताह काम करने का पचास रुपए, पचास रुपए का भुगतान। कहता है पांच सप्ताह काम किया और इसके लिए उसे पचास रुपए भुगतान मिला, एक मुफ्त अवकाश भी मिला। मुफ्त अवकाश का तो हमने मान एक रुपया कर लिया है, तो पचास रुपया मिला वो और मुफ्त अवकाश वाला यानी पांच दिन में इतना मिला है तो एक दिन का कितना हुआ? तो एक दिन का निकालने के लिए पांच से भाग देना होगा, क्योंकि ये पांच सब सॉरी पांच सप्ताह का है तो पांच से भाग, सात सप्ताह का था तो सात से भाग, एक एक सप्ताह का निकल गया, दोनों हो गया एक एक सप्ताह का, तो आपस में बराबर। पांच सप्ताह वाला में पांच से भाग तो एक सप्ताह का निकला, सात सप्ताह वाला में सात से भाग तो एक सप्ताह का निकला, एक सप्ताह का इधर भी एक सप्ताह का उधर भी हो गया आपस में बराबर। गुना करिए, पचे पच्चीस सौ हो गया प्लस फाइव एक्स हो गया बराबर सात पचे पैंतीस तीन सौ पचास प्लस सेवन एक्स हो गया। लाओ बेटा फोन लाओ तो।
आइए देखिए, तो ये फाइव एक्स सेवन एक्स में घट जाएगा तो टू एक्स, और तीन सौ पचास इधर घट जाएगा तो ये हो जाएगा इक्कीस सौ पचास। अब दो से अगर काटते हैं तो दो से काट दीजिएगा दस सौ पचहत्तर, एक्स की वैल्यू कितना दस सौ पचहत्तर, यानी अवकाश में उसको मिल रहा है दस सौ पचहत्तर रुपया। लीजिए, एक जो अवकाश मिल रहा है, चाहे वो जय दिन का अवकाश मिले, एक अवकाश मिलेगा जिसमें उसको दस सौ पचहत्तर रुपया मिल रहा है। ठीक है, अगला सवाल देखिए। अगला सवाल कहता है कि निम्न वेन आरेख 50 छात्र को दर्शाता है जो व्यावसायिक प्रशिक्षण सत्र एबीसी में भाग लेते हैं। व्यावसायिक प्रशिक्षण सत्र है ये एबीसी, जिसमें भाग लेते हैं। प्रत्येक छात्र कम से कम एक प्रशिक्षण सत्र में भाग लेता है। प्रशिक्षण सत्रों में केवल दो सत्र में वास्तव में कितने छात्र भाग लेते हैं? ठीक है ना। अब ध्यान दीजिएगा, एक बात बताइए जरा, ये जो है ना, ये क्या है? ये तीन सत तीन व्यवसाय के यहाँ पर दिया हुआ है कि प्रशिक्षण सत्र एबीसी में भाग लेते हैं। ये प्रशिक्षण सत्र है एबीसी। ए में अगर बात करें तो दस या पांच पंद्रह लोग, लेकिन अगर केवल ए में तो दस लोग। सी में बात करें तो पांच या दस पंद्रह लोग, लेकिन केवल सी में तो दस लोग, केवल बी में बारह लोग, ऐसे हैं। प्रशिक्षण सत्र में केवल दो सत्र में वास्तव में कितने छात्र भाग लेते हैं? केवल दो सत्र में, केवल दो सत्र में। देखो टोटल तीन सत्र है, दस छात्र तो ऐसे हैं, टोटल पचास छात्र है ना, टोटल कितना है पचास छात्र, टोटल है पचास छात्र। और आपको पता है कि एक सत्र में भाग लेने वाला, एक सत्र में भाग लेने वाला दस दस बारह, एक सत्र में भाग लेने वाला, ये सब हुआ एक सत्र में भाग लेने वाला, या तो वो ए में लिया है या बी सी में लिया है या बी में लिया है। और तीनों सत्र में भाग लेने वाला पांच लोग हैं, सबको जोड़ देते हैं। तीनों सत्र में भाग लेने वाला, ये तीनों सत्र में भाग लेने वाला, ये एक सत्र में भाग लेने वाला, अब बचेगा हमारा दो सत्र वाला, है ना। तो दस दस बीस, बीस और दस तीस, पाँच पैंतीस और दो सैंतीस, पचास में से सैंतीस घटा दीजिए, टोटल पचास है, उसमें से सैंतीस विद्यार्थी ऐसे हैं जो या तो एक सत्र में भाग लिया या तीन सत्र में भाग लिया, तो सैंतीस को, को हटा देंगे, बचेगा हमारा तेरह, जो केवल दो सत्र में, ओनली ओनली सेकेंड सत्र में भाग लिया। सेकेंड सत्र में कितना, तेरह लोग भाग लिया है, तेरह कहाँ, ऑप्शन सी में, ठीक ना। सवाल क्या कहता है देखिए, यात्रा शुरू करते समय आरंभ की गाड़ी की ईंधन टंकी में अठारह पूर्णांक दो बटा सात लीटर पेट्रोल था। यात्रा की समाप्ति पर ईंधन टंकी में केवल छह पूर्णांक छह बटा सात लीटर पेट्रोल बचा। यात्रा के दौरान आरंभ में मौजूद पेट्रोल के कितने हिस्से का उपभोग किया गया?
यात्रा शुरू करते समय आरंभ की गाड़ी के ईंधन में टंकी में अठारह पूर्णांक दो बट्टा सात लीटर था। तो ये था पहले अठारह पूर्णांक दो बट्टा सात, अठारह सौ छब्बीस से दो, एक सौ अट्ठाईस बट्टा सात लीटर था, एक सौ अट्ठाईस बट्टा सात था। लेकिन अब हो गया है कितना, छः सौ बयालीस और छः अड़तालीस, अड़तालीस बट्टा सात है। तो कितना निकल गया पहले ये पता करो। तो निकल गया कितना, सात एलसीएम हो गया। तो आठ में से आठ गया आपका जीरो हो गया, और बारह में से चार गया तो आठ हो गया, अस्सी, अस्सी बट्टा सात। तो ये अस्सी बट्टा सात निकल गया कुल कितना का, एक सौ अट्ठाईस बट्टा सात का। सात से सात काट दो और आगे अगर काट सकते हैं तो काट लीजिए। हाँ, चार से काट देंगे, चार तीन बारह, चार तीन बारह, चार दूना आठ, चार से काट देंगे बीस बार में, फिर चार से पाँच बार में, चार से आठ बार में, पाँच बट्टा आठ हमारा आंसर हो गया ऑप्शन सी। सोलह पचासी और सोलह अठा अट्ठाईसा से सोलह से ऊपर नीचे कट गया, ठीक ना। आइए अगला सवाल पर आ जाइए। सवाल है कि एक तीन मीटर लंबी व दो मीटर चौड़ी नाव एक झील में तैर रही है। जब एक आदमी उस पर सवार होता है तो नाव एक सेंटीमीटर डूब जाती है। आदमी का भार होगा? आदमी का भार पूछा है आपसे। सुनिएगा, तीन मीटर लंबी दो मीटर चौड़ी नाव एक झील में तैर रही है। जब एक आदमी उस पर सवार होता है तो नाव एक सेंटीमीटर डूब जाती है। आदमी का भार क्या होगा ये पूछा है। तो अगर तीन मीटर है और यहाँ पर एक सेंटीमीटर डूब जाती है तो एक काम करते हैं कि पानी खाली कितना हो गया ये बताइए। पानी खाली कितना हुआ? जहां नाव डूबी तो उस जगह से पानी साइड हुआ तभी ना नाव नीचे की तरफ बैठी है, तो पानी खाली हुआ कितना ये पता करो। सबको सेंटीमीटर क्यों में ले आते हैं, क्यों ले आते हैं? क्योंकि एक सेंटीमीटर डूबा है तो तीन मीटर को हम बोल सकते हैं तीन सौ सेंटीमीटर और दो मीटर को दो सौ सेंटीमीटर लंबाई चौड़ाई हो गया, और गुना गहराई वो जो नीचे धंसा है वो एक सेंटीमीटर, इस सब सेंटीमीटर में गुना होके आ जाएगा सेंटीमीटर क्यूब। तो ये हमारा कितना हो जाता है, तीन दूना छः हजार, साठ हजार हो जाएगा, दो दो चार जीरो, साठ हजार घन सेंटीमीटर, सेंटीमीटर क्यूब हो गया। अब साठ हजार घन सेंटीमीटर हो गया। दोस्तों आपको पता है कि एक हजार घन सेंटीमीटर बराबर एक हजार घन सेंटीमीटर बराबर एक केजी होता है। ये बात आप याद रखिएगा। एक हजार घन सेंटीमीटर बराबर एक केजी होता है तो छः हजार घन सेंटीमीटर बराबर कितना होगा, एक हजार से भाग दे दीजिए, तीन जीरो कट जाएगा, आपका साठ केजी हो जाएगा। इसका जो मान होगा वो साठ केजी, यानी वो व्यक्ति साठ केजी का है जो नाव में चढ़ा था। नाव में चढ़ने वाला व्यक्ति कितना का रहा होगा, साठ केजी का।
आ जाइए, अगला सवाल है हमारा, 1100 मीटर गुने 700 मीटर की भूमि के एक टुकड़े को चार बराबर आयताकार प्लॉट में 20 मीटर चौड़ी एक दूसरे के लंबवत दो सड़कें द्वारा बांटा गया है। पाँच रुपये प्रति वर्ग मीटर के दर से सड़क निर्माण में लागत क्या है? 1100 मीटर गुने 700 मीटर लीजिए, ये ऐसा सड़क ऐसा है एक मैदान, भूमि का एक टुकड़ा, 1100 मीटर इसकी लंबाई है, 1100 मीटर, और चौड़ाई है इसकी 700 मीटर, ठीक है ना। 1100 मीटर गुने 700 मीटर के भूमि के एक टुकड़े को चार बराबर आयताकार प्लॉट में 20 मीटर चौड़ी एक दूसरे के लंबवत दो सड़कें काट दी गई। एक सड़क ऐसे बना दिया गया बीचों बीच, चार बराबर भाग कर दिया, और एक ऐसा, और उस सड़क का जो है 20 मीटर चौड़ी, 20 मीटर चौड़ा है तो 20 मीटर। अब इस सड़क अगर 20 मीटर चौड़ा है तो 20 गुना 1100, ये तो 1100 लंबा सड़क है ना, तो 1100 गुना 20, एक ये वाला सड़क हो गया प्लस, अब जान लो ये वाला तो 700 है, तो ये सड़क का लंबाई 700, तो 700 और चौड़ाई 20 से रहेगा, 700 गुना 20। लेकिन इसमें से घटेगा क्या, जब ऐसे गए तो भी ये वाला एरिया आया और ऐसे गए तो भी ये वाला एरिया आया, यानी 20 गुना 20, 20 गुना 20, चौड़ाई है सड़क का 20 है ना, तो ये 20 गुना 20 ये घटा लिया गया एक बार। अब दोस्तों क्या हो गया यहाँ पर देखो, हाँ ग्यारह दूना बाईस हजार, हम्म, चलो ग्यारह दूना बाईस और तीन जीरो बाईस हजार प्लस सात दूना चौदह हजार, माइनस कितना हो गया बीस बीसा चार सौ। तो अब हम बाईस और चौ चौदह, चार दो छः, दो एक तीन, छत्तीस हजार, छत्तीस हजार में से चार सौ कम कर देंगे, चार सौ कम करेंगे तो पैंतीस हजार, पैंतीस हजार क्या है, छत्तीस हजार चार सौ, छत्तीस हजार में चार सौ कम कर देंगे तो पैंतीस हजार छः सौ हो गया। पैंतीस हजार छः सौ ये हो गया इतना वर्ग मीटर एरिया। अब एक बात कहता है, कहता है कि पाँच रुपये प्रति वर्ग मीटर के दर से कितना खर्च आएगा ये बताइए। तो कुल खर्च भी तो बताना है। कुल खर्च क्या होगा जानते हैं? कुल खर्च हमारा हो जाएगा ये पैंतीस हजार छः सौ गुने गुने पाँच रुपया प्रति वर्ग मीटर, दो जीरो हो गया, छः पच्चीस तीस हो गया, पच्चीस पच्चीस, दो जीरो छः पच्चीस तीस, तीन पच्चीस पच्चीस और तीन अट्ठाईस के आठ हासिल दो, पाँच तीन पंद्रह और दो सत्रह, सत्रह, एक लाख अठहत्तर हजार रुपये हो गया। एक लाख अठहत्तर हजार है क्या, यहाँ है ऑप्शन ए में, ठीक ना। चलो अगला सवाल देखो, नौ नंबर, पानी से भरे हुए एक पात्र का वजन 40 किलोग्राम है, यदि इसे आधा भरा जाए तो इसका वजन 30 किलोग्राम रहता है, रिक्त पात्र का वजन क्या है? सवाल कह रहा है ये पानी से भरे हुए एक पात्र का वजन 40 केजी है, यदि इसे आधा भरा जाए तो इसका वजन 30 किलोग्राम रहता है, रिक्त पात्र का वजन क्या है? पहले मान लीजिए कि पात्र का वजन x और पानी का वजन y, दोनों मिलाकर कितना आ जाता है? 40 केजी, पूरा भरा रहता है तब। लेकिन कहता है इसे आधा भरा जाए तो इसका वजन 30 रहता है, आधा भरेंगे तब भी तो पात्र का वजन x रहेगा, वो बर्तन का वजन x पूरा रहेगा। अब पानी आधा भरेंगे यानी y by two करेंगे, पहले पानी पूरा उसका आधा, तब कितना आ जाता है? 30 केजी, ठीक बात है। अब ये हो जाता है हमारा, इसमें क्या हो जाएगा, ये टू एक्स हो जाएगा प्लस वाई, पूरे के बट्टा में दो जाकर उधर गुना हो गया तीस दूना साठ। ये दूसरा समीकरण, ये पहला समीकरण। हम एक काम करते हैं, पहला समीकरण हमारा आया है x plus Y बराबर चालीस और दूसरा समीकरण हमारा आया है टू एक्स प्लस वाई बराबर साठ। अब एक काम करते हैं, हम घटा देते हैं, घटा देंगे तो कैसे, माइनस माइनस माइनस, ये तो गया, प्लस माइनस जीरो हो गया, ये माइनस में x आया और इधर माइनस में बीस आया, माइनस माइनस गया, x का मान बीस आया, x का मान कितना बीस। क्या पूछा है, रिक्त पात्र का वजन बीस के जी, ऑप्शन सी। एक्स माने थे रिक्त पात्र का ही, यानी वो बर्तन का, ठीक है ना। तो चलिए, मुझे उम्मीद है कि बहुत अच्छा लगा होगा ये वीडियो, आज के क्वेश्चन बहुत अच्छे थे, और मिलते हैं हम फिर अगली वीडियो में। Thank you, best of luck.